नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे इन्द्रधनुष किसे कहते हैं। तो क्या होता है, जब बारिश के दिनों में सूर्य से आने वाली प्रकाश किरणें वातावरण में उपस्थित जल की बूंदों से वर्ण विक्षेपित व पूर्ण आंतरिक परावर्तित होकर सात रंगीन चापों का समूह बनाती है, जिसे इन्द्रधनुष कहते हैं। यानी यहाँ पर जो है फिर इन्द्रधनुष प्रकाश के वर्ण विक्षेपण एवं पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना है। जैसे क्या होता है, बारिश के समय में ज्यों अगर यानी बारिश हुआ और उसके तुरंत बाद अगर धूप निकल रहा है तब उस समय इन्द्रधनुष निकलता है और इन्द्रधनुष हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में दिखाई देता है। जैसे यहाँ पर सूर्य का प्रकाश है तो यानी ऐसा क्यों होता है, क्योंकि कुछ जो होती हैं अगर बारिश के तुरंत बाद वायुमंडल में अगर यानी धूप निकलती है तो धूप निकलने से कुछ बूंदें वायुमंडल में रह जाती हैं और जो बूंदें एक प्रिज्म की भांति यानी कार्य करने लगती हैं। यानी प्रिज्म क्या करता है, तो प्रिज्म जो होता है प्रकाश के श्वेत प्रकाश को इसको सात रंगों में विभक्त कर देता है। जैसे यहाँ पर एक हमने बूंद लिया है, यह जो है एक वर्षा की बूंदे हैं, इसमें जब सूर्य की प्रकाश पड़ती है तो यह यहाँ पर जो है इसको यानी प्रकाश को थोड़ा नीचे मुड़ा दिया है, तो यानी प्रकाश को मुड़ जाना अपवर्तन कहलाता है। फिर उसके बाद यहाँ पर आया है और फिर यहाँ पर इसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। पूर्ण आंतरिक यानी परावर्तन का मतलब यह दूसरे माध्यम में नहीं जा पाता है, अपने माध्यम में ही वापस आ जाता है। तो यहाँ पर जो है यह यहाँ से टकरा कर वापस आ गया। फिर यहाँ पर भी अपवर्तन हो रहा है और अपवर्तन हो रहा है तो यहाँ से बाहर निकल जा रहा है। और इसमें से यानी जैसे प्रिज्म सात रंगों में विभक्त कर देता है, उसी प्रकार यह वर्षा की बूंदें जो होती हैं प्रिज्म के यानी प्रिज्म के जैसा कार्य करती हैं, तो इसे भी सात रंगों में विभक्त कर देती हैं, जिसमें सबसे ऊपर लाल होता है यहाँ पर और यानी जो नीचे कलर होता है बैगनी होता है, ठीक। और यह जो होता है हमें इन्द्रधनुष के रूप में दिखाई देता है। अब उसके बाद यानी इन्द्रधनुष में निम्न सात रंग की पट्टियाँ पाई जाती हैं, जैसे बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। इस सात रंग यानी सूर्य के प्रकाश में पाए जाते हैं। और जिसको छोटा में इस तरीके से याद कर सकते हैं, बैजनी हप्पी नाला, यानी बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला और फिर उसके बाद यानी नारंगी और लाल। इस प्रकार इसे याद कर सकते हैं।